हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कक्षा आठवीं की विज्ञान विषय की कार्यपत्रक नंबर पाँच। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पर हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. बच्चों, आज के हमारे Worksheet का टाइटल है सूक्ष्म जीव और उसके हानिकारक प्रभाव। बच्चों, यहाँ पे आप देखेंगे तो हमें सूक्ष्म जीवों के अलग अलग हानिकारक प्रभाव दिखाए गए हैं, जो हैं खाद्य पदार्थों का खराब या संदूषित होना, जलाशयों का विनाश या शैवाल का फैलना, मानव और अन्य जंतुओं में बीमारी जैसे मलेरिया, टीबी और टाइफॉइड, कवक द्वारा कपड़े, चमड़े और कागज को संदूषित करना और पौधों में बीमारी जैसे नींबू, कैकर और गेहूं की रस्ट आदि। अब तक हमने उपयोगी सूक्ष्म जीवों और उनके औषधीय एवं अन्य उपयोगियों के बारे में जाना था। इनके अलावा कुछ सूक्ष्म जीव हमारे लिए अनेक प्रकार से बहुत हानिकारक भी होते हैं, जैसे कि ऊपर दर्शाया गया है। कुछ सूक्ष्म जीव मनुष्यों, जंतुओं और पौधों में संचरणीय रोग उत्पन्न करते हैं। इसके अलावा कुछ सूक्ष्म जीव अनेक प्रकार से हानि पहुंचाते हैं, जैसे खाद्य पदार्थों को खराब करना, शैवालों के प्रस्फुटन से जलाशयों में अन्य जीवों का मरना, कपड़े, कागज और चमड़े की वस्तुओं को संदूषित करना इत्यादि। रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव रोगाणु कहलाते हैं। यह एक संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में संक्रमित हवा, पानी, रक्त, भोजन, रोग वाहकों द्वारा या सीधे संपर्क में आने से फैलते हैं। इसके बाद बच्चों, दी गई जानकारी के आधार पर हमसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर। बच्चों, हमारा पहला प्रश्न है, सूक्ष्म जीवों के कोई तीन हानिकारक प्रभाव लिखिए। तो बच्चों, इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, सूक्ष्म जीवों के तीन हानिकारक प्रभाव हैं खाद्य पदार्थों का खराब संदूषित होना, मनुष्यों, जानवरों और पौधों में बीमारियों का कारण बनते हैं। अगला, जलाशयों का विनाश। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, भोजन को ढककर रखने की सलाह क्यों दी जाती है? तो बच्चों, इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, भोजन को ढककर रखने की सलाह इसलिए दी जाती है ताकि वह आसपास वातावरण में मौजूद किसी भी सूक्ष्म जीव से दूषित ना हो। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बच्चों, रोगाणु किन्हें कहते हैं? ये संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक कैसे फैलते हैं? तो बच्चों, इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, रोग उत्पन्न करने वाले सूक्ष्म जीव रोगाणु कहलाते हैं। यह संक्रमित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में संक्रमित रक्त, हवा, पानी, भोजन, रोगवाहकों द्वारा या सीधे संपर्क में आने से फैलते हैं।
अगला प्रश्न है बच्चों, सूक्ष्म जीवों से होने वाली दो बीमारियों के नाम लिखिए। बच्चों, इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, सूक्ष्म जीवों के कारण होने वाली बीमारियां हैं मलेरिया, टीबी, टाइफॉइड आदि। बच्चों, यहाँ पर मैंने दो से अधिक बीमारियों के नाम लिखे हैं। आप चाहें तो इनमें से कोई दो बीमारियां या फिर सूक्ष्म जीवों से होने वाली अन्य कोई दो बीमारियों को इस उत्तर में लिख सकते हैं। बच्चों, यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.